संकष्टी चतुर्थी का हिंदू धर्म में बड़ा महत्व है, क्योंकि मान्यता है कि किसी भी शुभ कार्य को करने के पहले अगर भगवान गणेश की आराधना की जाए तो गणेश जी सभी कार्य बिना ही किसी बाधाओं के पूरे कर कर देते हैं या फिर बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे हो जाते हैं। तो आज जानेंगे पाँच सितंबर को संकष्टी चतुर्थी है, कैसे मनाएँ, पूजा विधि, शुभ मुहूर्त। वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, सबसे पहली बात तो भगवान गणेश अपने भक्तों के सभी परेशानियों और विघ्नों को दूर करते हैं, हर लेते हैं, इसीलिए उन्हें ना, उनका नाम विघ्नहर्ता संकट मोचक भी है। भगवान गणेश के लिए किया जाने वाला संकष्टी चतुर्थी का व्रत बहुत प्रचलित है, क्योंकि संकष्टी चतुर्थी 5 सितंबर शनिवार के दिन मनाई जाएगी। संकष्टी चतुर्थी का मतलब होता है संकट को हरने वाली। संकष्टी यानी कि संस्कृत भाषा से लिया गया शब्द है जिसका अर्थ होता है कठिन समय से मुक्ति पाना। और इस व्रत को करने से, गौरी पुत्र गणेश की आराधना करने से उत्तम फलदायी होता है। सुबह सुबह स्नान करके फ्रेश कपड़े पहने, विधि विधान के साथ गणेश जी की उपासना करें, उनको मन चाहे फलों की कामना करते हुए प्रार्थना करें और लाल रंग का वस्त्र आप धारण कीजिए, बहुत शुभ रहेगा। इसके बाद आप गणेश जी की मूर्ति को फूलों से सजाइए। आपका फेस पूरब साइड होना चाहिए या फिर उत्तर साइड। पूजा में तिल, गुड़, लड्डू, पुष्प, पान के पत्ते, कलश, धूप, दीप, चंदन, प्रसाद के रूप में केला, नारियल, मोदक जरूर रखें और दूर्वा घास जरूर रखिए। पूजा के समय माँ दुर्गा की प्रतिमा या मूर्ति भी बगल में रख लें, ऐसा करना बहुत शुभ माना जाता है। गणपति भगवान को रोली लगाएँ, फिर पुष्प जल से अभिषेक करें। अब उनको तिल के लड्डू, मोदक का भोग लगाइए। धूप दीप जलाकर आप गणेश जी को मनाइए, उन उनसे प्रार्थना कीजिए कि जीवन के कष्ट दूर हो जाए। पूजा के बाद फल, मूंगफली, खीर, दूध या साबूदाने को छोड़कर कुछ भी ना खाएं, यानी आपको मीठी चीज खानी है। और बहुत से लोग व्रत वाले दिन सेंधा नमक खाते हैं, लेकिन आप सेंधा नमक आ, कोशिश करें कि मत खाएं। अगर आपने फास्ट रखा है तो फिर अन्न और नमक का सेवन ना करें। वैसे तो इस दिन शाम के समय चाँद निकलने से पहले आप गणपति की पूजा करें, संकष्टी व्रत कथा का पाठ करें और पूजा समाप्त होने के बाद प्रसाद बांटें। चाँद को देखने के बाद ही व्रत खोला जाता है, इस तरह से आपका व्रत पूर्ण होता है। संकष्टी के दिन गणपति की पूजा करने से घर से नकारात्मक प्रभाव दूर हो जाते हैं, घर में शांति बनी रहती है और गणेश जी घर में आ रही तमाम विपदाओं को हर लेते।